बाहर मर्डर किया गया, अंदर लाकर रखा गया। एक थ्योरी ऐसी है कि अंदर जो थे, अंदर में जो उसके रूम में वहां पर जो साथ में थे, उन लोगों के माध्यम से ये गेम कराया गया। हाँ, उन्होंने सही बात है, उन्होंने स्पष्ट आरोप लगाया, उस लड़की को लेकर ही इनको बुलाया, सुशांत को, मारा पीटी हुई और उसमें इनकी जान गई सुशांत की।
Sushant Singh Rajput की डेथ क्या उनके घर पर नहीं कहीं बाहर हुई थी? आखिरकार कैसे Sushant Singh Rajput और उनकी सिस्टर की चैट रिया के हाथ लग गई और आखिरकार क्यों इस पूरे मामले में इतने सारे सवाल उठाए जाने के बावजूद आज भी चुप है सीबीआई और बॉलीवुड के एक बड़े Director को 2 साल की सजा सुना दी गई है। क्या है पूरा मामला, हम आपको आज डिटेल में बताने वाले हैं। पर उससे पहले आपसे अपील करेंगे, अगर आप इस चैनल के अंदर नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। यहाँ पर अगर हम बात करें सबसे पहले तो आपको बता दिया जाए किस प्रकार Sushant Singh Rajput वाले मामले में सबसे बड़ा सवाल जो उठता है वो उठता है पिठानी के ऊपर, क्योंकि पिठानी इस पूरे मामले में बहुत ही इंपॉर्टेंट कड़ी शुरुआत से ही बताया जा रहा था। पर इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज़ निकल के आती है, वो निकल के आती है कि आखिरकार रिया और उनके जो वकील थे उनके पास Sushant Singh Rajput और उनकी सिस्टर प्रियंका सिंह जी की जो प्राइवेट चैट थी वो चैट्स कैसे पहुंच गई? आखिरकार वो व्हाट्सएप की चैट जिसमें दवाइयों की बातें हो रही हैं वो कैसे पहुंच जाती हैं? अब सवाल ये भी उठता है कि आखिरकार सुशांत को 8 तारीख को क्यों कोई दवाई लेने की नीड हो गई और आखिरकार 8 ही तारीख के बाद रिया घर छोड़ के जाती है और अचानक से मीतू जी घर पे आ जाती है। ये बात आपने बार-बार सुनी होगी इस पूरे मामले में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बन जाती है कि आखिरकार क्यों रिया को घर छोड़ना पड़ा, क्यों सुशांत ने ये बोला कि तुम यहाँ से जाओ, ऐसा हुआ था क्या? अगर हुआ था तो क्यों हुआ था? और दूसरी तरफ रिया के जाते ही कैसे मीतू जी उस घर पे आ जाती हैं, क्या हुआ था सुशांत के साथ 8 तारीख या उसके बाद, ये कोई नहीं जानता। ये एक बहुत बड़ी मिस्ट्री आज भी बनी है। पर अब सबसे बड़ी मिस्ट्री ये है कि क्या सुशांत के साथ जो कुछ हुआ वो घर पर नहीं कहीं बाहर हुआ। क्यों? क्योंकि Sushant Singh Rajput के घर पर जब सीबीआई की टीम सीन को रिक्रिएट करने गई थी तब कहा जा रहा है कि सीबीआई Sushant Singh Rajput के घर पर उनकी छत पर उनकी टैंकी को खोलकर बहुत सारी चीज़ें खंगाल रही थी। और कहा जाता है कि टैंकी को खोलने के बाद सोचिए टैंकी के अंदर झांक झांक के सीबीआई की टीम क्या क्या देख रही थी। तो क्या छत में कुछ हुआ था सुशांत के साथ? क्या छत में और छत की टैंकियों में छुपे हैं कई बड़े राज इस पूरे मामले को लेकर? और पिठानी और साथ में शायद नीरज इस पूरे मामले में कहा जा रहा है कि सीबीआई को लेकर गई थी जब सीन को रिक्रिएट करने के लिए सुशांत के घर माउंट ब्लैंक वाली बिल्डिंग में गए थे, तब कहा जा रहा है कि पिठानी और नीरज को छत से उतरते हुए भी देखा गया था। तो क्या छत में बहुत बड़ी चीजें छुपी हैं? क्या सही में सुशांत केस का जो पूरा ताल्लुक है, ये पूरी जो तारे हैं, ये घर से नहीं घर के कहीं बाहर से जुड़ी हुई हैं? अब ये तो कहना मुश्किल है क्योंकि मामले की जांच अभी सीबीआई कर रही है। तो अभी उम्मीद लगाई जा रही है कि सीबीआई बताएगी सच इस पूरे मामले को लेकर। पर अभी सबसे बड़ी उम्मीद यहाँ पर यही है कि जल्दी इस मामले का जो भी सच है वो सामने निकलेगा, क्योंकि पिठानी साहब जिस प्रकार अर्नब गोस्वामी के शो में दिखाई दिए थे पूछता है भारत में, और वहां से कहा जा रहा है कि वो भाग गए थे, शायद वो इंग्लिश शो चल रहा था उनका जो रिपब्लिक में आता है। अब सवाल ये उठता है कि क्यों अर्नब के जवाब बिना दिए पिठानी वहां से भाग गए, क्यों पिठानी ने सुशांत की हाइट को लेकर सवाल उठाए, क्यों पिठानी ने सुशांत की हाइट फाइव एट फाइव सेवन बता दी। सोचिए, जो सुशांत अपने आप को खुद क्लियरली बताते थे कि मैं 183 सेंटीमीटर के हूं, मतलब 6 फुट और 6 फुट से ऊपर, लगभग सोचिए 6 फुट के तो थे वो, क्योंकि उन्होंने खुद बोला है 183 सेंटीमीटर। अब आप खुद कन्वर्ट कर लीजिए, पाँच ग्यारह या छः फुट के आसपास ही आपको मिल जाएगा डिजिट कितनी हाइट थी सुशांत की। छः फुट का जो इंसान है उसको आप पाँच आठ का बोलोगे तो सवाल तो अपने आप उठेंगे। तो अब यहाँ पर सवाल उठने तय थे इस मामले में, जब हमने आपको शुरुआत में इस वीडियो में दिखाया है कि सुशांत ने अपने मुंह से बात बोली है कि भैया मैं five six, five seven, five eight का नहीं, मैं छः फुट लगभग 183 सेंटीमीटर का हूँ। अब कोई इंसान अपने मुंह से तो झूठ नहीं बोलेगा ना। तो सुशांत के जाने के बाद बहुत सारी जगहों पर उसकी हाइट को कम क्यों करके दिखाया गया, क्यों आखिरकार जो पिठानी घर पे सुशांत के साथ रहा करते थे वो सुशांत की हाइट को कम क्यों बता रहे थे। अब सवाल तो यहीं पर ही उठ जाते हैं बहुत सारे। तो वहां पर देखा जाए कि पिठानी जो साथ में रहता था उसके ऊपर सवाल उठने तो लाजमी थे, क्योंकि पिठानी इस पूरे मामले में बहुत इंपॉर्टेंट कड़ी इसलिए बताए जा रहे थे क्योंकि आखिरी वक्त तक पिठानी इस घर पे मौजूद था। पिठानी उस घर पे मौजूद होने के साथ साथ कहा जा रहा है कि पिठानी के ऊपर कई सवाल उठे थे और अब देखने वाला विषय होगा कि आखिरकार क्या पिठानी इस पूरे मामले की जो कड़ी है वो जोड़ देगा और खोल देगा बड़े राज। अब ये तो आने वाले वक्त में ही पता लगेगा कि आखिरकार इस पूरे मामले के अंदर क्या वो सच है जो सामने निकल के नहीं आ रहा, क्या वो सच है जिसको सामने लाने की कोशिश की जा रही है भरपूर, पर उसके बावजूद इस पूरे मामले में वो सारी चीज़ें सामने निकल के नहीं आ रही हैं जिसका इंतजार आज भी देश की जनता कर रही है। क्योंकि आप खुद सोचिए कि पिठानी के ऊपर सवाल सिर्फ कहा जा रहा है कि सीबीआई ने नहीं, एनसीबी ने भी उठाए थे, क्योंकि सीबीआई के सवालों के बाद पिठानी से जब पूछा गया कि कौन आईटी प्रोफेशनल आए थे, कौन सुशांत की हार्ड ड्राइव ले गए, तो उन्होंने साफ बोला था हमने जो बताना था हमने एजेंसी को बता दिया है। तो क्या पिठानी ने एजेंसी के सामने सारे सच बता दिए हैं? पिठानी ने एजेंसी के सामने ये स्टेटमेंट भी दिया था जो रिपब्लिक ने छापा था कि सुशांत जान गए थे कि रिया उनकी लाइफ में फिक्स है। अब सवाल ये उठता है कि क्या पिठानी ने ये बात बोली थी, क्योंकि रिपब्लिक की प्रिंट मीडिया के माध्यम से अगर हम बात करें तो उनकी एक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि पिठानी ने सीबीआई को ये स्टेटमेंट दिया है कि सुशांत जान गए थे, समझ गए थे, पहचान गए थे कि रिया उनकी लाइफ में फिक्स है। अब क्या सही में पिठानी ने ये बात बोली? अगर ये बात पिठानी ने बोली है तो बहुत इंपॉर्टेंट बात बन जाती है इस पूरे मामले में कि आखिरकार पिठानी ने और भी चीज़ें खोल के रख दी होंगी और हो सकता है पिठानी ने सारा सच बता दिया हो सीबीआई के सामने। अब कहा तो कुछ नहीं जा सकता है, पर उम्मीद बहुत सारी चीज़ों को लेकर लगाई जा सकती है। पर वहीं पे अगर हम दूसरी तरफ बात करें तो बॉलीवुड के एक बहुत बड़े Director जिनको दो साल की सज़ा सुना दी गई है और कहा जा रहा है कि अभी वो एक फिल्म को लेकर चर्चा में बने हुए थे, एक फिल्म बनाने वाले थे, जिस फिल्म के अंदर कहा जा रहा है कि सनी देओल और आमिर खान को लेकर वो काम करने वाले थे। पर अब कहा जा रहा है कि वो Director को दो साल की सजा सुना दी गई है। तो क्या ये फिल्म बनेगी? आपको बता दिया जाए, ये Director का नाम है राजकुमार संतोषी। जी हाँ, इनको कई फिल्में इन्होंने बनाई हैं, आपने देखी होगी इनकी फिल्में। हाल ही में एक बड़ी फिल्म बनाने की चर्चा चल रही थी, जिस फिल्म में आमिर खान और सनी देओल को ये लेने की बात कर रहे थे। अब सवाल ये उठता है कि इनको सजा क्यों हुई है। हम चलते हैं 2015 में। 2015 में राजकुमार हिरानी जो है, इन्होंने एक फिल्म बनाई, जिस फिल्म के लिए इन्होंने जामनगर के एक इंडस्ट्रियल थे अशोक लाल, कहा जा रहा है कि वो शिपिंग उनकी कंपनी थी, उनसे एक करोड़ रुपए इन्होंने उधार लिए थे और बोला था कि दिसंबर 2016 तक वो पैसे हम रिटर्न कर देंगे। और दिसंबर 2016 में इन्होंने कहा जा रहा है कि एक नहीं, दो नहीं, दस चेक दिए दस दस लाख के, मतलब एक करोड़ रुपए लौटा दिए चेक के माध्यम से। अब जो इंडस्ट्रियल थे अशोक लाल, उन्होंने जब चेक को बैंक में लगाया तो एक एक करके सारे चेक बाउंस हो गए। बाद में कहा जा रहा है कि जो यहाँ पर इंडस्ट्रियल थे उन्होंने कांटेक्ट करने की कोशिश करी राजकुमार संतोषी से, तो कहा जा रहा है कि कांटेक्ट हो नहीं पाया, टीम ने बात नहीं करवाई राजकुमार संतोषी से। और बाद में कहा जा रहा है कि दोबारा से राजकुमार संतोषी जो थे उन्होंने कांटेक्ट करने की कोशिश भी नहीं करी, ऐसा कहना था इनका। जिसके बाद इन्होंने लीगल एक्शन लेने की कहा जा रहा है कि पूरी की पूरी कोशिश कर डाली और जिसके बाद जामनगर की कोर्ट में ये मामला चल रहा था लंबे समय से, जिसके बाद कहा जा रहा है कि जो राजकुमार संतोषी थे वो जामनगर भी नहीं जाया करते थे जब उनकी तारीख आती थी। तो उन्होंने कहा कि भैया ये मामला मुंबई में ट्रांसफर कर दो क्योंकि हम बार-बार जामनगर नहीं आ पाते हैं। पर मामला तो ट्रांसफर नहीं हुआ, पर कहा जा रहा है कि जब उनके खिलाफ बेलेबर वारंट जारी कर दिया गया तब वो जामनगर जाने लग गए, जिसके बाद कोर्ट के सामने सारे सबूत रखे गए, जिसके बाद कहा जा रहा है कि कोर्ट ने माना कि जो राजकुमार संतोषी हैं वो गलत है और उनके खिलाफ कहा जा रहा है कि दो साल की सजा और उनके खिलाफ दो करोड़ रुपए का फाइन भी लगाया गया, क्योंकि कहा जा रहा है कि उन्होंने एक करोड़ रुपए देने थे और एक करोड़ रुपए अब उनको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे जो यहाँ पर अशोक लाल है इंडस्ट्रियल उनको। कहीं ना कहीं इसके बाद जो यहाँ पर Director है जिनका नाम राजकुमार संतोषी है, उन्होंने कोर्ट से एक महीने की स्टे मांगी है, मतलब परमिशन मांगी है, क्योंकि वो अब बात कर रहे हैं बड़ी कोर्ट में, बड़ी अदालत में जाने का। और उन्होंने कहा है कि बिना सबूत को देखे हमारे, हमारे खिलाफ फैसला तो सुना दिया गया है, हम अब और बड़ी कोर्ट जाएंगे। और उनके वकील ने कहा है भैया हम जेल नहीं जाने देंगे अपने क्लाइंट को, मतलब राजकुमार संतोषी को, और हम बड़े कोर्ट में जाकर सबूत पेश करेंगे। अगर सबूत पेश नहीं कर पाए, अगर कुछ ऊंच नीच हो गई तो राजकुमार संतोषी को तो दो साल की जेल हो गई है, ऐसी बात बताई जा रही है, दो साल की सजा हो गई है। अगर वो बाई चांस सजा उनके ऊपर जो हुई है उसके तहत वो जेल चले जाते हैं, तो वो जिस बड़ी फिल्म को लेकर चर्चा में बने हुए थे, जिस फिल्म में आमिर खान और सनी देओल काम करने वाले थे, तो वो फिल्म कहीं बंद तो नहीं हो जाएगी। अब ये तो आने वाले वक्त में पता लगेगा कि ये जो Director है इनको लेकर कोर्ट का जो फैसला निकल के आया है, इसको लेकर अब ये सामने से क्या अपील करने वाले हैं। इनको तो एक महीने की मोहलत मिल गई है कोर्ट की तरफ से, अब एक महीने के अंदर इनको सारे सबूत पेश करने हैं। अब देखते हैं कि ये कहाँ पर जाने वाले हैं। तो आपको क्या लगता है कि बॉलीवुड में वैसे भी बहुत सारी चीज़ें बदल रही हैं, अब एक बार फिर से बहुत कुछ बदलता हुआ दिखाई दे रहा है। हम चाहेंगे आप अपनी राय कमेंट्स में रखिए, हम मिलेंगे बहुत जल्दी। साथ में आपसे अपील करेंगे, अगर आप इस चैनल के अंदर नए हो तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और साथ में हमारे नया चैनल YouTube का Sagar Bhalla 18, Facebook का जो है वो है Sagar Bhalla और Instagram का है Sagar Bhalla 18। सबके साथ जुड़िएगा, सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं बहुत जल्दी, नमस्कार, जय हिंद।